हेलो एविवन मैं हूँ बीना और टैंगी कीचन में आपका स्वागत है आज हम सुजी के पकोड़े बनाएंगे अगर आपके घर में बेसन ना हो तो आप बीना बेसन के भी स्वाधिस पकोड़े बना के तयार कर सकते हैं सूजी के पकोड़े काफी कुरकुरे बनते है और खाना में बहुत ही टेस्टी बनते है और बहुत ही जल्दी बनके तयार होते है तो चलिए हम सूजी के पकोड़े बनाना स्टार्ट करते है सूजी के पकोड़े बनाने के लिए मैंने यहां पे दो कप सूजी, सूजी मैंने बारी की समल की हुई है आधा कप धनिया, धनिया को मैंने दो के फिर काड़ के लिया हुआ है आधा कप दई, दई मैंने घर का इसमल किया है दो छोटा प्याज, प्याज को मैंने बारी काटके फिलिया हुआ है अगर आप चाये तो एक बड़ा प्याज भी समाल कर सकते हैं एक छोटा चमाच चिली फ्लक्स, नमक हम लेंगे स्वाध अनुसार, अदा छोटा चमाच विकिंग सोडा दो हरी मिर्च और एक इंच अद्रक का टुकडा, दोने की पेस्ट मेरे साथ में बना के लिए हुई है और तेल हम लगे पकोडा तलने के लिए, तो चलिए हम पकोडा स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम पकोडा के लिए उसका बैटर बना के तयर करेंगे बेटर बनाने के लिए हम सूजी को बड़े बरतन में डालेंगे अब इसमें काटी हुई प्याज डालेंगे दई डालेंगे अगर अब चाहे तो रेडिमेट दई का भी समल कर सकते है अज़रक और हरी मिर्ज की पेस्ट चिली फ्लेक्स काटा हुआ धनिया ज़्यादा डणे डालने से इसका ट्रेस काफी अच्छा आता है स्वाब दरूसा नमक डालेंगे और थोड़ा पानी डालके इसका पकोड़े जैसा बेटर बना के तयार करेंगे और थोड़ा हम पानी डालेंगे मैंने बैटर को अच्छी तरह से हिला दिये है आप देख सकते बैटर की कंजिस्टरंसी मैंने मीडियम रखी हुई है अब इसे हम ढखके 15 मिनिट ढख देंगे ताकि सुजी है वो फूल के तयार हो जाए तो 15 मिनिट बाद हम इसे चेक करेंगे 15 मिनिट हो गई है अब हम बैटर को चेक करेंगे बैटर है वो पकोड़े के बनाने के लिए तयार है सेट होके तयार है तो अब इसमें हम सोडा डालेंगे सोडा हम पकोड़े बनाने के पहले ही डालेंगे मैंने तेल को गेस के उपर गरम कनेक के लिए रख दिया है करेंगे और कड़े में आये उतने पकोड़े हम डालेंगे पकोड़े को हम बल्टा देंगे और पकोड़े को हम चारो ओर से गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राय करेंगे पकोड़े को हम चेक करेंगे आप देख सकते हैं पकोड़े है वो क्रिस्पी बनके तयार है गोल्डन ब तो बीना बेशन के भी आप पकोड़े बना सकते हैं और यह ज़्यादा कुर्कोरे बनते हैं और बचे हुए बैटर में से हम इसी प्रकार के पकोड़े बना के तयार करेंगे सारे पकोड़े फ्राय होके तयार है मैंने इसे सब्रीन प्लेट में सर्व कर दिया है और टमाटे केचप के साथ सर किया है अगर आप चाहे तो इसे हरे दने की चटनी के साथ भी सर कर सकते है आप एस रेसिपी को घर पे जरुडरा कीजिए और मुझे कॉमेंट में फिड़बेक दीजिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगे अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके दुबाराँ फिर मिलेंगे तब तेक लिए थेंक यू बाई